Complete the inequality by choosing less than, greater than और इक्वल टू साइन। तो यहाँ पर हमें एक इनइक्वालिटी दी हुई है। यहाँ पर ये जो बक्से जैसी चीज है, इसके लेफ्ट में हमारे पास एक नंबर है और इसके राइट हैंड साइड में हमें वर्ड फॉर्म में एक नंबर दिया हुआ है। हमें दरअसल इन दोनों नंबर्स को कंपेयर करना है और पता लगाना है कि इनमें से कौन सा नंबर बड़ा या छोटा है या फिर ये दोनों नंबर्स आपस में बराबर हैं। तो अगर मैं इस वर्ड वाले फॉर्म को देखूं तो यहाँ मुझे दे रखा है 32,050। तो 32,000 का मतलब हुआ 30,000 प्लस 2,000। अगर मैं इसे ऐसे लिख दूं, 32,000 का मतलब होता है 30,000 प्लस 2,000 और इसके अलावा हमारे पास यहाँ पर 50 भी है। तो अगर मैं इसे एक नंबर के फॉर्म में लिखना चाहूँ तो हम देख सकते हैं कि हमारे वंस की प्लेस पे कुछ भी नहीं है, तो मैं वंस की प्लेस पे 0 डाल दूंगी। यहाँ पर टेंस की प्लेस पे हमारे पास 5 आएगा, क्योंकि 50 ये बराबर होता है 5 टेंस के। तो यहाँ पर टेंस की प्लेस पे आ जाएगा मेरा 5 और फिर आती है हमारी हंड्रेड्स की प्लेस और हंड्रेड्स की प्लेस पे भी हमें कुछ भी नहीं दे रखा है, यानी कि हंड्रेड्स की प्लेस पे भी हमारे पास 0 आएगा। फिर हंड्रेड्स की प्लेस के बाद थाउजेंड्स की प्लेस आती है और थाउजेंड्स की प्लेस में हमारे पास है 2000। तो इस नंबर में थाउजेंड्स की प्लेस में जाएगा 2 और इसी तरीके से फिर 10,000 की प्लेस में हमें 30,000 दे रखा है, यानी कि 10,000 की प्लेस में हमारा 3 आ जाना चाहिए। और यहाँ पर मैं कॉमा लगा देती हूँ, तो इस नंबर को हम पढ़ सकते हैं 32,050। तो अगर हम अपने इस वाले नंबर को देखते हैं तो ये बराबर है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, यानी कि 10,000 की प्लेस में हमारे पास है 3। इसका मतलब है कि ये रिप्रेजेंट करता है 30,000 को, और यहाँ पर 1000 की प्लेस में हमारे पास है 2, तो ये रिप्रेजेंट करता है 2,000 को, और इसके अलावा हमारे पास यहाँ पर 50 भी है। तो अगर हम इन दोनों चीज़ों को यहाँ पे देखें तो ये तो मुझे एक जैसी ही दिखाई दे रही हैं। अगर हम इसे भी अपने एक नंबर के टर्म्स में लिखना चाहें तो यहाँ पर हमारे वंस में कुछ भी नहीं है, टेंस में हमारे पास है 5, फिर हंड्रेड्स में हमारे पास कुछ नहीं है, थाउजेंड्स में हमारे पास है 2 और टेन थाउजेंड्स में हमारे पास है 3। तो ये नंबर भी रिप्रेजेंट करता है 32,050 को। तो यहाँ मैं इन दोनों नंबर्स में इक्वल टू का साइन लगा सकती हूँ। तो चलिए इसे चेक करते हैं और आगे बढ़ते हैं। Order the values from least to greatest. हमें यहाँ पर तीन नंबर्स दे रखे हैं और हमें इन्हें छोटे से बड़े के ऑर्डर में लगाना है।
तो यानी कि हमें इन तीनों नंबर्स को आपस में कंपेयर करना होगा और ये पता लगाना होगा कि इनमें से कौन सा नंबर सबसे छोटा है और कौन सा नंबर सबसे बड़ा है। तो हमारा पहला नंबर हमें दे रखा है 390। तो 390 को हम लिख सकते हैं 300 प्लस 90, यानी कि इसे हम 390 इस तरीके से लिख सकते हैं। इसी तरीके से हमारा दूसरा नंबर ये 93 है और 300 प्लस 9 ये बराबर होता है 309 के। तो अब हमें यहाँ इन तीनों नंबर्स को आपस में कंपेयर करना है। तो इन्हें कंपेयर करने के लिए हम इन सभी नंबर्स के सेम प्लेसेस को कंपेयर करेंगे। यहाँ पर मैं इन नंबर्स को नीचे भी लिख लेती हूँ ताकि हम इन्हें इनकी प्लेस वैल्यू के टर्म्स में कंपेयर कर सकें। तो इन नंबर्स को कंपेयर करने के लिए हम शुरू करेंगे इनके हाईएस्ट प्लेस से कंपेयर करना और फिर हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो यहाँ पर अगर हम 390 की बात करें तो यहाँ इसकी हाईएस्ट प्लेस वैल्यू है 3, यानी कि ये 3 ये दरअसल बराबर है, ये रिप्रेजेंट करता है 300 को। और अगर हम बात करें 93 की तो इसमें भी हमें सेम प्लेस को कंपेयर करना होगा और हम देख सकते हैं कि यहाँ पर 100 की प्लेस पे तो कुछ भी नहीं रखा हुआ है, यानी कि हम यहाँ हंड्रेड्स की प्लेस को 0 मान सकते हैं, यानी कि हमारे पास यहाँ पर हैं 0 हंड्रेड्स। इसी तरीके से अब अगर हम बात करें अपने 309 की तो यहाँ पर भी हंड्रेड्स की प्लेस पे हमारे पास है 3, यानी कि हंड्रेड्स की प्लेस पर 3 रिप्रेजेंट करता है 300 को ही। तो इन तीनों नंबर्स में अगर हम इनकी हाईएस्ट प्लेस को कंपेयर करते हैं तो हमें ये पता चल रहा है कि 93 हमारा सबसे छोटा नंबर है यहाँ पे, क्योंकि इसकी हंड्रेड्स की प्लेस पे हमारे पास 0 है। तो मैं इस चीज़ को यहाँ बंद करूंगी और 93 को उठा के सबसे आगे रख दूंगी। चलिए दोबारा से अपनी पेन ले आते हैं। तो 93 ये रेस से बाहर जा चुका है और अब कंपेयर करना है हमें 390 और 309 को। और क्योंकि हमारे हंड्रेड्स की प्लेस पे सेम डिजिट है, इसलिए हमें अपने छोटे प्लेसेस की तरफ आगे बढ़ना होगा। तो हमारी अगली प्लेस वैल्यू है टेंस की। तो 390 में टेंस की प्लेस पे हमारे पास है 9, यानी कि ये रिप्रेजेंट करता है 90 को। और 309 में टेंस की प्लेस पे हमारे पास है 0, यानी कि हमारे पास 0 टेंस हैं। और हम जानते हैं कि 0 टेंस ये छोटा होता है 9 टेंस से, और इसीलिए हम कह सकते हैं कि 390 ये हमारा सबसे बड़ा नंबर होगा। तो यहाँ पर मैं अपनी पेन को छुपा लेती हूँ और 390 हमारा सबसे बड़ा नंबर है, इसलिए ये सबसे आखिरी में जाएगा। तो ये सवाल भी सही है।